मूमफली जो स्वस वसा और गुनवत्ता वाले प्रोटीन से भर पूर होती हैं। मिट्टी के कई लापकारे घटकों को इकठा करके हमारे टेबल पर आती हैं। प्राचीन काल से मानव स्वास्थय के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण स्थान रखने वाले इस पोशक तत्व का एक नया लाब प्रतिदिंख होजा जा रहा है। मूंगफली जो अपने उच्छ योगिक पूल के साथ हृदे स्वास्थय से लेकर मदु मेह तक कई बीमारियों के लिए अच्छी है। सही समय और मात्रा में सेवन करने पर कई चयापचे समस्याओं का इलाज कर सकती है। मूंगफली के सेवन के क्या फाइदे हैं? कैसे, कब और कितना सेवन करना चाहिए? आए एक साथ जाच करें। लाबों पर आगे बढ़ने से पहले आप इस चैनल को मुफ्त में सब्सक्राइब कर सकते हैं। हम यहां हर दिन एक नई जानकारी पूर्ण वीडियो के साथ हैं। जैसे मैंगनीज, पोटेशियम और तामबा, जो आपके दिल के लिए भी बहुत महत्वपूर्ण हैं। प्रचुर मात्रा में होते हैं। ये पदार्थ रिदे संबंधी कारियों का समर्थन करके वाहिकाओं में तनाफ को कम करते हैं। वाहिकाओं को शिथिल होने की अनुमती देकर रक्चाप को संतुलित करने में ये बहुत महत्वपूर्ण जिम्मिदारी लेता है। वही मुँफली में मौझूद डाइटरी, फाइबर और पॉली सैकराइड आतों की वनस्पतियों की रक्षा करते हैं और पाचन को आसान बनाते हैं। यह पाचन तंत्र के सक्रिय कामकाज का समर्थन करता है, यह पेट और आतों में सूजन को दूर करने में मदद करता है, इसमें मौजूद स्वस्त तेल पाचन तंत्र में लाबकारी बैक्टीरिया को खिलाते हैं और आतों के सभी कारियों में सुधार करते हैं, इसकी उच्छ फोलिक एसिद सामगरी के साथ, यह पेट में हानिकारक एसिद के प्रसार को रोकता है, यह गेस्ट्राइटिस और पेट के अलसर जैसी पेट की समस्याओं से बचाता है, त्वस्त मस्तिष्क सनरचना के लिए मुठी भर मूंग फली, इस भोजन में नियासिन होता है, जो मस्त टोफन शरीर को आराम देता है और अनिद्रा पर सकारात्मक प्रभाव डालता है, वही मूंग फली जिसमें कैलशियम, पोटेशियम, आइरन, मैंगनीज, जिंक और मैगनीशियम जैसे बहुत मजबूत योगिक होते हैं, प्रतिरक्षा गतिविधियों को सुगम बनाकर हमा महत पपूर्ण भूमिका निभाता है, खास तोर पर इसमें मौझूद कैलशियम और कौपर मिनरल जोरों के दर्द को कम करता है, ये एक शमताएं हड़ी के उतकों को सनरक्षित करने में मदद करती हैं, दूसरी और ये फैटी एसिद से भरपूर होता है, जिसके महत पपू पूर्ण कार्य होते हैं, जैसे रक्त में शरकरा की मात्रा को संतुलित करना और शरीर द्वारा इसका उप्योग करने के तरीके को नियंतरित करना, मुंग्फली में फैटी एसिद और एंटी ऑक्सीडेंट पदार्थों के लिए धन्यवाद, वेग लाइकेशन गथन प्रक इस समय के दोरान यह धीरे-धीरे हमारे रक्त को दिया जाता है, प्रिप्ती प्रक्रिया को लंबा करता है और हमारे शरकरा को धीमा करता है, इसके अलावा यह उच्च गुनवत्ता वाले प्रोटीन के साथ मांस्पेशियों के उतकों की रक्षा करके बेसल चयाप्चय की प्रोटीन के कारण क्यालोरी में बहुत कम नहीं है, अधिक मात्रा में सेवन करने पर वजन की समस्या हो सकती है, इसके अलावा नमकीन भुनी और तली हुई मूंगफली की किस्मों को बाजारों और स्टालों में बेचा जाता है, जिसमें यह लाब होते हैं, इन किस्मों की खपत की सिफारिश नहीं की जाती है, दूसरी ओर, यदि मूंगफली, जो हमारे संपूर्ण पाचन स्वास्थ्य के लिए सकारात्म गतिविध्या करती है, का कम समय में बहुत अधिक सेवन किया जाता है, तो वे आवश्यक्ता से अधिक पाचन तंत्र पर आक्रमन करते हैं और इसमें पानी की मात्रा कम होने के कारण आंतों में परेशानी हो सकती है, तो मूंगफली का सेवन कितना करना चाहिए, विशेश अग्य दो माइनस तीन दिनों के लिए या अपनी प्राकृतिक अवस्था के करीब आधा मुठी मूंगफली का सेवन करने की सलाह देते हैं इस चानकारी के आलोक में आप मूंगफली को अपने आहार में शामिल कर सकते हैं और इसके दीर्पकालिक लाबों का लाब उठा सकते हैं, अगर आप हमारे विडियो को पसंद करते हैं, तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना न भूले अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, अच्छी तरह से रहें, सूचित रहें